हाँ तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं Rajma ki sabji. तो ये देखिए, ये राजमा मैंने यहाँ पे ले लिए हैं, ये मैंने ऑल नाइट भिगो करके लिए हुए हैं और इनमें थोड़ा सा मैंने नमक भी डाल दिया था। आप चाहें तो मीठा सोडा भी इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें सिर्फ नमक डाल करके ऑल नाइट इसको भिगो करके रख दिया था और अब इसको कर लेते हैं बॉयल। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने कुकर में इनको डालकर पानी डाल दिया है ऊपर से। पानी डालते समय ध्यान रखें, थोड़ा ज़्यादा पानी होना चाहिए राजमे से, क्योंकि जब ये बॉयल होंगे तो पानी कम हो जाता है। तो इसके लिए हमने इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा पानी डाल करके इसको रख दिया है। डेढ़ से दो इंच राजमे के ऊपर तक हमने इसमें पानी रखा है और अब हम सीटी लगवा लेते हैं इसमें। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने पाँच सीटी इसमें राजमे में लगवाई है और हमारे जो राजमा है वो बिल्कुल एकदम परफेक्ट सॉफ्ट हो चुके हैं। ये देखिए, मैं आपको दिखा देती हूँ। अगर आपकी जब बॉईल करते हैं और वो अच्छे से सॉफ्ट नहीं होते हैं तो आप दोबारा इनको बॉईल करने के लिए रख सकते हैं, लेकिन उस समय ध्यान रखें, अगर पानी की ज़रूरत पड़ती है तो ठंडा पानी बिल्कुल भी यूज ना करें, दूसरी साइड में गर्म करके ही पानी को यूज़ करें अगर आपके कच्चे रह जाते हैं तो। और तो देखिए, हमारे राजमा बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। अब हम इन्हें छोंक की तैयारी कर लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पे एक टमाटर, प्याज और ये दूसरा प्याज मैंने थोड़ा डिज़ाइन से कट किया है गोल वाला, और ये ले लिए हमने मिर्च कट करके हरी मिर्च, और ये टमाटर और मिर्च की और प्याज की प्योरी ले ली है हमने। इनको मिक्स कर लिया अच्छे से ग्राइंडर में। और ये लहसुन और अदरक का पेस्ट हमने यहाँ पे लिया है। तो चलिए छोंक एक बार देख लेते हैं कैसे करेंगे। यहाँ पे मैंने नॉर्मली जो ऑयल मैं लेती हूँ मस्टर्ड ऑयल, वो यहाँ पे ले लिया है मैंने। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। सबसे पहले हम डालेंगे इसमें जीरा। जीरा जैसे ही थोड़ा कलर चेंज होगा हम इसमें डाल देते हैं तेज़ पत्ते, जो कि साफ़ सुथरे ध्यान से डालें इसमें। कई बार ये गंदे होते हैं तो इसको अच्छे से वॉश करके तभी डालें। अब डाल देते हैं इसमें राई, और राई को डालते ही हम डाल देंगे इसमें प्याज, जो हमने अलग-अलग तरीके से कट की थी, दोनों अभी इसमें डालने वाले हैं हम। और प्याज भूनने में थोड़ा टाइम लेती है, इसलिए हम इसमें थोड़ा नमक भी डालेंगे। ये देखिए, गोल वाले जो प्याज हैं ये अपने आप अलग-अलग स्लाइस हो जाएंगे इसके। तो जब भी कोई ड्राई सब्ज़ी बनाएं तो उसमें अलग से थोड़ा प्याज बड़ा-बड़ा कट करके डालें, अच्छा लगता है। और ये देखिए, तब तक हमारा प्याज हो रहा है तब तक हम मसाला बना लेते हैं। एक चम्मच लाल मिर्च, थोड़ी सी हल्दी और ये एक से थोड़ा ज़्यादा धनिया पाउडर मैंने यहाँ पे ले लिया है। और अब इसमें पानी डाल करके रख देंगे, ताकि जब मसाले का यूज़ करेंगे तब ये बिल्कुल तैयार मिलेगा हमें। तो हमने इसको पहले ही भिगो करके रख दिया है।
तो ये देखिए हमारी जो प्याज है उसमें हम डाल देते हैं नमक। नमक डालते समय याद रखें कि यहाँ पे हमने राजमा जब भिगोया था उसमें एक चम्मच नमक ले लिया था, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे एक चम्मच नमक लिया है अभी। नमक अगर हम प्याज में डालेंगे तो इससे क्या होगा कि प्याज और टमाटर जो भी हम डालेंगे वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाते हैं, जल्दी पकते हैं। तो आप ये ध्यान रखें जब भी सब्ज़ी बनाएं तो जो मसाले में नमक न डाल करके प्याज और टमाटर भूनते वक्त इसमें डाल दें तो वो जल्दी पकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे हमने जो लंबे वाले स्लाइस किए थे टमाटर के वो भी कट करके डाल दिए हैं। अब हम डाल देते हैं हमारी ये जो प्योरी है ये, इस प्योरी में हमने दो टमाटर मीडियम साइज़ की और एक छोटे साइज़ का प्याज कट करके लिया था। और इस प्योरी के साथ में हम डाल देते हैं जो हमारा मसाला था मिर्च और धनिया का, वो हम इसमें डाल देते हैं और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। दो से मसाला थोड़ा भुन जाएगा उसके बाद में डालेंगे ताकि इसकी जो खुशबू है वो बरकरार रहे खाने में और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो देखिए मसाले को थोड़ा पकने में अभी टाइम लगेगा, इसको हम छोड़ देते हैं थोड़ी देर के लिए। ये देखिए दो से तीन मिनट के बाद हमारा जो मसाला था वो बिल्कुल भुन चुका है। मसाला भूनने की निशानी ये होती है कि जो भी ऑयल होता है वो ऊपर आ जाता है। अगर आप ऑयल ज़्यादा यूज़ करते हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा ले सकते हैं। मैंने बिल्कुल नॉर्मल ऑयल यहाँ पे लिया है। और ये अदरक और लहसुन का जो पेस्ट है ये मसाला भुनने के बाद में हम डालेंगे ताकि इसकी जो खुशबू है वो बरकरार रहे। और अगर गरम मसाले आपके पास नहीं है तो इस पेस्ट के साथ आप जीरा और लौंग पीस करके इसके साथ ऐड कर सकते हैं। अब हम डाल देते हैं इसमें राजमा। राजमा का जो पानी बचता है एक्स्ट्रा वो निकाले नहीं, वो सब्जी में यूज करें, उससे टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा होता है। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम छोड़ देते हैं बिल्कुल लो फ्लेम पे। पानी की ज़रूरत अपने अकॉर्डिंग देख लें, आपको अगर सूखे रखने हैं तो पानी ना डालें और वरना जितनी आपको ग्रेवी रखनी है उस के अकॉर्डिंग आप इसमें पानी डाल सकते हैं। तो देखिए जैसे जैसे हम हल्की आंच पे रखेंगे तो हमारा जो ऑयल है वो ऊपर आएगा और ग्रेवी अच्छी दिखेगी। और दूसरे फ्रेंड्स, जब भी आप कोई भी ड्राई बीन्स बनाएं, छोले राजमा, तो उसको थोड़ा हल्का सा इस प्रकार से प्रेस कर लें, तो इससे क्या होता है ग्रेवी थोड़ी थिक बनती है और राजमा या छोले जो भी बनते हैं वो ग्रेवी के साथ अच्छे से मैश हो जाते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल हल्के हाथों से थोड़ा थोड़ा इसको प्रेस करेंगे। और हाँ गाइज, अगर आप छोले की रेसिपी देखना चाहते हैं तो वो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ पे जा कर के देख सकते हैं। तो ये देखिए हमारी जो सब्ज़ी है वो बन करके तैयार हो चुकी है। इस प्रोसेस में हमें पाँच से चार मिनट लगे हैं राजमा डालने के बाद में। और अब हम डाल देते हैं इसमें थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा अमचूर पाउडर।
और हमारी सब्ज़ी बन करके बिल्कुल तैयार हो गई है। तो अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.